मनोहर भैया का परिचय रख देती हूँ। Manohar Goyalji सूरत से हैं और टेक्सटाइल इंजीनियर हैं भैया। भैया ने कई सारी टेक्सटाइल मिल्स में एज अ प्रोसेसिंग मैनेजर काम किया है और चार साल पहले भैया रिटायर हुए हैं और कई सारी सोशल ऑर्गेनाइजेशन में वॉलंटियरिंग कर रहे हैं।
धन्यवाद मेरा परिचय देने के लिए। मैं मूलतः राजस्थान का रहने वाला हूँ और फिलहाल सूरत में पिछले तीस साल से व्यवसाय के सिलसिले में यहाँ रहता हूँ। मैं अड़सठ वर्ष का हूँ। मेरी पत्नी जो चार साल छोटी, मेरे साथ दो बेटे, दोनों बेटे वेल प्रोफेशनली मैनेज्ड, दोनों की पत्नियाँ, चारों वो अपने अपने प्रोफेशन में हैं। मेरे बड़े बेटे की एक पुत्री दस साल की है और छोटे बेटे का बेटा ढाई साल का है। तो ये हमारा परिवार है। उसमें से मेरा बड़ा बेटा बाहर पूना रहता है, छोटा बेटा हमारे साथ रहता है और हम तरह से अपने परिवार में घुल मिल के रहते हैं। मेरी पत्नी से खास करके चालीस साल हो गए हमारी शादी को, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि आज भी हमारे संबंधों में बहुत कॉम्पैक्टनेस है, नयापन है, तो गलत नहीं होगा। हमारी बहुत सी आदतें, बहुत सी पसंद नापसंद मिलती हैं। हाँ, अगर कहीं डिफर होता है तो वो यही है कि जैसे मैं मैं बता नहीं पाया कि मैं जीवन विद्या से जुड़ा हुआ हूँ छः साल से। मैंने कई परिचय शिविर किए और अध्ययन भी आंशिक रूप से किया। गोष्ठियों में मैं नियमित रूप से जाता हूँ और अपनी इवन अपनी स्वयं की पारिवारिक समस्याओं का मैं वहाँ जिक्र करता हूँ। And I am blessed that way कि मुझे जब तब अपनी समस्याओं का, अपनी निजी बातों का मुझे निराकरण मिलता है। तो इस तरह से मेरा जीवन विद्या में झुकाव, रुझान बढ़ता ही गया। मेरी पत्नी ने परिचय शिविर किए, मगर वो उतनी गहराई में जाना नहीं चाहती और बहुत स्पष्ट रूप से कई बार कह देती है कि भाई आप कीजिए, मुझे पसंद नहीं है। तो इस बात पर मैं यहाँ एक स्पष्ट कर दूं कि मैं, मेरी चाहना में है कि वो भी उस कंटेंट को उतना समझे देखें, मगर संभव नहीं होता। पहले मैं इस बात से थोड़ा इरिटेट भी होता था, एक पजेस पजेसिव हो जाता था, लेकिन अब पिछले साल दो साल से और ख़ास करके अब ये।
मुझे एहसास होने लगा है कि भाई ये गलत है। एनीवे मैं छः साल, जैसे मैंने कहा, जीवन विद्या के संपर्क में रहा हूँ। इसी दौरान मैंने सार सत्र के बारे में सुना और सार सत्र में तीन महीने पहले सितंबर में जो सार सत्र कानपुर में हुआ, मैं और मेरे छह साथी गुजरात से हम लोग वहाँ गए। वहाँ जाने का जो निर्णय, मैं कहूँगा अगर कि मेरे जीवन में एक टर्निंग पॉइंट, वहाँ का आबोहवा, सादगी, गणेश भाई और अभिषेक और बाकी सभी लोगों का जो उनके आचरण में मैं बहुत नज़दीक से देख पाया कि जो वो कहते हैं, सुनते हैं, वही करते भी हैं। इस बात को मुझे बहुत छुआ। मुझे सार सत्र की क्या रूपरेखा है वो बहुत क्लियर नहीं थी, लेकिन सार सत्र की पहली ही सुबह की सभा में जिस तरह गणेश जी ने दोनों अभ्यास के बारे में बात की और जैसे ही अभ्यास एक के बारे में बात करना शुरू की, मैं मैं यूँ कहूँ कि I was overwhelmed. मुझे बहुत ही प्रसन्नता हुई कि एक मेरी रुचि का विषय, क्योंकि मेरी हमेशा से मान्यता रही है कि हम बात वो करें जो हमारे जीवन से लगती हो, जो हमारे संबंधों को प्रगाढ़ता दे। उस विषय में जब मुझे उनको देखा कि ये सत्र की रूपरेखा है तो मैं बहुत खुश हुआ। और पहले भी ये सार सत्र होने के पहले भी मैं किसी हद तक इस तरह के अभ्यास से ओन my own गुजरता था। मैं अपने भावों को देखता था, अपने विचारों को देखता था, उसमें परिमार्जन करने का प्रयास करता था, क्या कारण है उन पे मैं बहुत सोचा करता था, गोष्ठियों में बात करता था। मगर जिस तरीके से गणेश जी ने वहाँ पर एक स्ट्रक्चर्ड वे में स्टेप बाय स्टेप जो बातों को रखा, it was a very fine detail. मुझे जैसे एक काम बहुत ही स्ट्रक्चर्ड वे में, एक ऑर्गेनाइज वे में, एक मेथोडोलॉजी वो मुझे मिली और मैं उस पर काम कर रहा हूँ। नाउ हम अभ्यास एक के बारे में बात करें। अभ्यास एक में जो स्टेप वन, स्वयं के द्वारा स्वयं को देखना। हाँ, मैं अपने विचारों को, अपने कल्पना शक्ति को, अपने भाव को बनते बिगड़ते मैं निश्चित रूप से देख पाता हूँ। और पहले जब कभी मैं किसी घटना से गुजर जाता था, उसके कई घंटों बाद मुझे ख्याल आता था कि मुझसे गलत हुआ, फिर वो अवधि कम होकर मिनट हुई, और अब जो है मैं आ, अपने भावों को कभी-कभी तो ऐसा होता है कि घटना होते हुए मैं देख पाता हूँ कि मेरे भाव यहाँ बिगड़ रहे हैं, मैं असहज हूँ। जहाँ तक स्टेप नंबर दो और तीन, मैं दोनों को मिला के ही बात करूँ कि वर्तमान में अपने विचार से भाव उसमें सुखी दुखी होता हूँ, असहज होता हूँ, जैसा मैंने कहा कि मैं उनको देख पाता हूँ, समझ पाता हूँ। और स्टेप नंबर चार जो है खास करके वो बहुत क्रांतिकारी स्टेप है। एक दो तीन तो एक तरह से ये साइमल्टेनियसली ही स्टेप्स होते हैं, जैसे चेंज आस्वादन होता है ठीक उसी तरीके से एक दो तीन होते हैं। चार नंबर स्टेप में जो ये पूछा गया कि सुखी दुखी होने का, ये जो असहजता का होने का जो निर्णय कौन लेता है, मैं लेता हूँ। ये स्टेप मुझे बहुत भाया। एक अकाउंटेबिलिटी, एक रेस्पॉन्सिबिलिटी, एक जिम्मेदारी का भाव कि मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ। जब मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ तो निश्चित रूप से इस बात की गुंजाइश खत्म हो जाती है कि इस समय जो मुझमें चल रहा है इसका पूर्णतः से जिम्मेदार मैं हूँ। ऐसा होने पर एक इसका क्या समाधान है, क्या बात है, क्या तरीका है उससे निकलने का। नेक्स्ट स्टेप पाँच नंबर में इस निर्णय के पीछे मेरी मान्यताएँ, मेरे संस्कार हैं या मेरी समझ में कमी है, तो निश्चित रूप से मैं, मुझे स्पष्ट दिखता है कि मेरी समझ में कमी है और मैं अपने बनते बिगड़ते भाव को सहज कर सकता हूँ, समझ सकता हूँ, मैं बेहतर तरीके से जी सकता हूँ और उसके लिए मुझे अपनी समझ बढ़ानी पड़ेगी। और सार सत्र अटेंड करने के बाद और ये नियमित सुबह मैं जो साढ़े छः से साढ़े सात हमारा हिंदी सेशन होता है उसको मैं बेसब्री से इंतजार करता हूँ। सुबह पाँच बजे उठ जाता हूँ और तैयार होके साढ़े छः सात सुनता हूँ और मेरे लिए बहुत ही आ, ये हेल्पफुल है। जहाँ तक स्टेप नंबर छः और सात, संबंध व्यवस्था और सहअस्तित्व, तो उसमें अगर मैं कहूँ कि संबंध और व्यवस्था को तो मैं समझ पाता हूँ, मगर सहअस्तित्व मेरी आज भी ये एक वीक पॉइंट है, मैं लाइवली तो उसको महसूस नहीं कर पाता। तार्किक रूप से मैं इस बात से सहमत हूँ, जितना मैंने पढ़ा सुना है, कि जब तक कि संबंध व्यवस्था और सहअस्तित्व का बोध पूरी तरीके से नहीं होगा, तब तक आ, सारी समस्याओं से निजात पाना लगभग असंभव है। मैं लगा हुआ हूँ, प्रयास कर रहा हूँ और कि मैं सहअस्तित्व को भी समझ सकूँ। जैसे अभी जस्ट थोड़ी देर पहले इंग्लिश सेशन में भी शिमला दीदी बता ही रही थी कि अनलेस we know the व्यापक स्पेस तभी हम सहअस्तित्व को महसूस कर पाएंगे। लेकिन समहाउ अभी तक की जो मेरी स्थिति है, मैं उसमें उतना कंफर्टेबल नहीं हूँ। मुझे जितना दूसरे पॉइंट्स, जितने स्टेप समझाए, उतना मैं सहअस्तित्व को नहीं समझ पाता। अब आते हैं हम अभ्यास दो पर। अभ्यास दो में जैसे पहला स्टेप कि भाई चैतन्य के द्वारा या मैं अपने स्वयं के द्वारा शरीर को देखना, तो हाँ बिल्कुल मैं देख पाता हूँ, शरीर को मैं महसूस कर पाता हूँ। आँख बंद करने पर मेरी धड़कन फड़कन मैं छू सकता हूँ, कर सकता हूँ। और स्टेप नंबर दो में भाई मैं मेरे शरीर को जो निर्देश देता हूँ, संकेत देता हूँ, उसी से मैं सारी क्रियाओं को संचालित कर पाता हूँ। हाथ उठता बैठता है, चलता हूँ फिरता हूँ। स्टेप नंबर तीन, मुझे मेरे शरीर में जो होने वाली संवेदनाएं हैं, कौन सी संवेदनाओं को मुझे पढ़ना है, कितना इम्पोर्टेंस देना है, ये स्टेप ने मुझे बहुत आ, कहना चाहिए कि सहायता की। किस तरीके से मैं एक स्थूल उदाहरण दूं कि जैसे अक्सर ऐसा होता था कि नाक पे खुजली हुई, नाक को खुजाया तो पाँव में होने लगी, पाँव को खुजाया तो पीठ में होने लगी। ऐसे कई बार मैं खुजली करते करते भी अपना बता, ये इतनी असहजता क्यों होती है। और खास करके जब मैं कहीं किसी मीटिंग में बैठा हूँ, कहीं ऐसी जगह बैठा हूँ कि जहाँ थोड़ा सा मुझ पर परफॉर्मेंस का प्रेशर है, और तब मैं इस तरह से खुजाऊं या इस तरह से मैं करूं, तो मुझे ये, मैंने इस पर काम करना शुरू किया। और खास करके अम, पिछले तीन महीने पर। तो मैंने देखा कि माना कि नाक पे खुजली हो रही है और कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई ऐसा ही नहीं है। तो मैंने उसको संकेत को एक बार रेस्पॉन्ड बार किया और बुला दिया। तो मैंने देखा कि 10-20 सेकंड 30 सेकंड में वो खुजली अपने आप खत्म हो जाती है। इससे मुझे एक जीतने का भाव अपने आप पर आया कि मैं अपने आप को, अपने शरीर में होने वाली संवेदनाओं को किस हद तक आ, मुझे रेस्पॉन्ड करना है मैं समझ सकता हूँ। और उसी के चलते जब कभी भी शरीर में कोई भौतिक रासायनिक परिवर्तन होता है, कोई मुझे कुछ भी इनकन्वीनियंट लगता है, सर्दी गर्मी होती है या मैं बीमार होता हूँ, तो उतना विस्तृत नहीं होता। और मुझे इस बात का भान रहता है कि ये शारीरिक पार्ट है, मेरी चेतना किसी तरह से उससे डिस्टर्ब नहीं होती और मैं सहज रहता हूँ। ये मैं अपने आप में उपलब्धि खास करके चार सत्र के बाद मुझमें। दूसरे जो अभ्यास दो के चार पाँच छः सात जो पॉइंट थे, मैं ठीक है देख के पढ़ के मैं बोल सकता हूँ, लेकिन मुझे आज भी उतनी सहजता नहीं है, मैं उनको महसूस तो नहीं कर पाता हूँ। भविष्य में मैं हो सकता है कि काम तो चल ही रहा है, जब कभी समझूंगा तो उस पर चर्चा कर पाऊंगा। अब बात आती है कि सुख स्वभाव है या प्रभाव। तो हाँ, मैं इस बात से बहुत कन्विंस हूँ कि सुख तो स्वभाव ही है, प्रभाव तो नहीं नहीं हो सकता, क्योंकि प्रभाव जो है वो सामयिक है, टेम्पररी है, और कभी भी किसी भी प्रभाव में मैं गुलाम हूँ, परतंत्र हूँ, रास्ता है, और ऐसी किसी भी स्थिति में मैं कैसे सुखी हो सकता हूँ। बहुत पहले मैंने ये कंक्लूड कर लिया था कि करके सुखी नहीं हो सकते, सुखी होकर ही कर सकते हैं। पूरा जीवन गुजरा करके सुखी होने में, और अब इस उम्र में जाकर मैं ये कंक्लूड कर पाया कि नहीं, सुखी होके करने में ही सुख का निरंतरता है। तो ये बात स्वभाव या प्रभाव की हुई। सत्र के दौरान खास करके कानपुर में और इस गोष्ठी में भी मुझे काफ़ी सारे बातों ने प्रभावित किया। मैंने कानपुर सत्र के दौरान ही कुछ पॉइंट्स नोट किए थे कि जिन पॉइंट्स में मुझे काम करना है, जिन एरियाज में मुझे काम करना है, और कुछ एक पॉइंट्स मैं यहाँ पर आपके समक्ष बताना चाहूँगा कि एक तो परस्परता में दूसरों को आकलन करने में मैं सिर्फ रूप या यूँ कहूँ अपीयरेंस, उनकी बोलचाल, उनके पेश होने का तरीका, या बहुत हुआ तो उनकी डिग्री, पढ़ाई लिखाई, उसी से मैं आकलन करता रहता था। और बहुत बार मैंने पाया कि मेरा आकलन गलत था। इससे मुझे अपने इस प्रोसेस को सुधारने के लिए मुझे आई मीन मैंने निर्णय लिया कि निश्चित रूप से मेरा ये जो तरीका है गलत है। और उस निर्णय के बाद मैं धैर्य रखता हूँ, धीरज रखता हूँ, प्रयास करता हूँ कि परस्परता में स्वभाव धर्म तो नहीं, लेकिन रूप और गुण तो कम से कम मैं उनके समझूं, मैं हड़बड़ी नहीं करूँ और पूरी बात को उस व्यक्ति को, उस संबंध को पूरा मैं समझ सकूँ। मेरी कमियों में एक बात जो है कि यदा कदा दूसरों से प्रशंसा पाने का भाव मुझमें रहता था, कम जरूर हुआ है मगर आज भी है। और उस प्रशंसा पाने के भाव में कभी-कभी तो मैं ऐसी इस तरह से स्थितियों को, इस तरह से चीज़ों को मोल्ड करता था कि लोग उस पर रिएक्ट करें और मुझे प्रशंसा के भाव से देखें या कहें। इसके ऊपर भी मैं अपने प्रति प्रशंसा का भाव पाऊं वो तो एक बात है, लेकिन दूसरों की जो दूसरा जब कभी कोई अपनी विशेषता का बखान करे तो मैं अक्सर असहज हो जाया करता, अकुलाहट होती थी। और कभी-कभी तो मैं इस बात का इंतजार करता था कि ये इनका जो बखान है वो कब खत्म हो। पिछले कुछ महीनों से और ख़ास करके इस सत्र के बाद मैंने इस बात को बहुत गंभीरता से लिया कि मुझे कोई हक नहीं या ये मेरे हक में ठीक ही नहीं है कि मैं कोई क्या बोलेगा, कैसे बोलेगा, कितना बोलेगा, उसको मैं तय करूं। और इस विचार के साथ मुझे अभी अपने आप में थोड़ा हल्कापन लग रहा है, थोड़ा ठंडापन लग रहा है। मैं इस विचार को अपने साथ रखता हूँ। एक इस सत्र की देन है कुछ शब्द कॉम्पिटेंस और इंटेंशन। इन शब्दों ने मुझे कहना चाहिए कि ये शब्द मेरे लिए एक चाबी रूप में हो गए। इस तरीके से हो गए कि मैं अब जब कभी भी किसी व्यक्ति से परस्परता में संबंध बनाता हूँ, जब बातचीत होती है, कई बार ऐसा होता है कि कोई व्यक्ति अपनी बात को ठीक से कह नहीं पा रहा है, या कोई आवेशित है, या कोई बहुत ज़्यादा दरिद्रता में दीनहीन है, तो अब मैं इस बात को भली भांति देख पाता हूँ कि ये उसमें कॉम्पिटेंस की कमी है, मगर इंटेंशन में कोई कमी नहीं हो, नहीं है, ऐसा मैं मुकम्मल कर पाता हूँ। और इस बात से मैं संबंधों को भली भांति पोषित कर पाता हूँ। मैं अपने कई बार ऐसा होता है, मेरा छोटा बेटा जो बेसिकली बिजनेस कंसल्टेंट है और काफ़ी अच्छा अपने पेशे में है, कल मैं उससे बात कर रहा था तो मैंने देखा कि वो थोड़ा आ, एक ऑथोरिटेरियन शैली में बात कर रहा था, थोड़ा कहीं उसको भाव में शायद ये बात थी कि पापा को उस इस विषय में इतनी समझ नहीं है। मैंने ये मैंने ये ऑब्जर्व किया, लेकिन साथ ही मेरे को उसी समय इस बात का भी आया कि भाई मुझे आ, यानी इसी बात का कि भाई ठीक है, ये उसका अपना तरीका है, लेकिन आ, उसका इंटेंशन गलत नहीं है। तो ये तो बात मैंने अपनी कही। आ, सत्र के दौरान मैं खास करके गौरव भैया से बहुत प्रभावित हूँ।
हम जैसे लोगों की शेयरिंग वो सुनते हैं और फिर उस पर कमेंट करते हैं। उनके कमेंट्स बहुत ही कन्विंसिंग होते हैं। एक, एक एप्लीकेशन मोड में एक उस पर किस तरह से मैं अपने आप को परिमार्जित करूँ, वो अपनी बात को रखते हैं। इतनी धैर्यता से वो हम सबको सुनते होंगे और उस पर फिर आ, अपने एक सुझाव देते हैं, बात को रखते हैं। मुझे ये बात बहुत छूती है। साथ ही मैं देखता हूँ कि इस सत्र में आ, किसी की भी शेयरिंग के बाद आ, दो तीन लोग खास करके मैं देखता हूँ कि चंद्रशेखर भैया और प्रशांत भैया उनके सहज प्रश्न पूछते हैं। वो प्रश्न कई लोगों, मेरे समेत कई लोगों के हो सकते हैं और उनके जवाब वो या ये कहना चाहिए कि हम सब पाते हैं। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूं। मेरी पत्नी का खास करके मेरे बारे में ये मत है कि आप बोल बोल ज़्यादा करते हो, क्रियान्वयन कम है, और मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ। ठीक है, मैं उनके मुंह पर कई बार आहत होकर मैं गुस्सा हो जाता हूँ, लेकिन मैं इस बात से कन्विंस हूँ कि उनका मेरे बारे में आकलन सही है। मैं खुद कई बार उनकी श्रेष्ठता को स्वीकार करता हूँ। उनकी एक्यूरेसी ज़्यादा है और उसी की देन है कि हमारा परिवार खुशहाल है, ठीक है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, खास करके मुझे इस प्लेटफॉर्म पर बोलने का मौका दिया। Thank you, धन्यवाद।
मनोहर भैया की शेयरिंग के बारे में कहें तो भैया का नया नया जुड़ा हुआ है, परंतु जिस गंभीरता से उन्होंने ध्यान दिया है और अभ्यास एक और दो के स्टेप्स को उन्होंने जिस तरह से बिंदुवार ढंग से रखा, कहाँ तक वो ध्यान दे पा रहे हैं, कहाँ जाकर अभी रुक जाते हैं, ध्यान नहीं दे पाते हैं, और किस तरह से जो बातें रखी जाती हैं उसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु लगते हैं उनको पकड़ पाते हैं और फिर उसका उसके आधार पर अपने जीने का मूल्यांकन कर पाते हैं। प्रशंसनीय है, बहुत ही अच्छा है भैया। आपने बहुत ही विस्तार से, धैर्यपूर्वक, ईमानदारी से और स्पष्टता से पूरी बात को रखा अपने बारे में, और मुझे लगता है आप आगे जो बैच नाइन शुरू होगा उसमें भी आप जुड़े रहेंगे और इस अभ्यास को करते रहेंगे।
जी भैया।
जी, बहुत ही बढ़िया भैया।